तो उत्तर प्रदेश में क्या हाल है, Lockdown का क्या असर पड़ रहा है और क्या तैयारी प्रशासन की है, यही जानने के लिए हमारे साथ अलग-अलग शहरों से हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। शैलेश अरोड़ा लखनऊ से हमारे साथ हैं, बलराम पांडे Meerut से हमारे साथ हैं और मोहम्मद मोइन प्रयागराज से हमारे साथ हैं। बलराम, सबसे पहले आप ही के पास आना चाहूंगी क्योंकि अभी हम देख रहे थे कि DM साहब ने आदेश दिया है, खासकर उन इलाकों को सील कर दिया गया है जिन इलाकों में कोरोना मरीज मिले हैं। और क्या कुछ खास तैयारी है, क्योंकि आठ मामले एक ही दिन में सामने आ गए Meerut से।
देखिए प्राची, लगातार जिस तरीके से प्रशासन Lockdown का पालन कराने में लगा हुआ है, उसी दौरान एक शख्स महाराष्ट्र से Meerut में आया था, अपनी ससुराल में रहा है, लेकिन जब उसको एडमिट कराया गया तो वो कोरोना पॉजिटिव पाया गया।
हम्म।
उसके बाद जो उसके साथ के लोग थे उनका टेस्ट किया गया तो उसके तीन साले और पत्नी, उनके भी पॉजिटिव रिपोर्ट आई। उसके बाद इन पांचों को वार्ड में भर्ती कराया गया। उसके बाद लगातार इनका ट्रीटमेंट चल रहा था। लेकिन उसके बाद सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात जो सामने आई प्रशासन के, वो ये थी कि ये लोग कई लोगों से मिले थे, उनकी मॉनिटरिंग की गई, उनके टेस्ट कराए गए तो कल ग्यारह में से आठ लोगों के पॉजिटिव रिपोर्ट आई है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद से पूरे स्वास्थ्य महकमे में हड़कंप मच गया है और लगातार पंद्रह टीमें बनाई हैं जिला अधिकारी और स्वास्थ्य विभाग ने, वो उन एरियो की मॉनिटरिंग कर रहे हैं और चिन्हित कर रहे हैं कि आखिरकार कौन-कौन से लोगों से इन लोगों ने संपर्क किया था, कौन लोग हैं जिनकी मॉनिटरिंग की जाए और उनको भी इलाज के लिए एडमिट कराया जाए और उनका भी सैंपल लिया जाए कि कहीं वो भी तो कोरोना पॉजिटिव नहीं है। फिलहाल छियालीस लोगों को चिन्हित किया गया है और लगभग तीन हजार मकानों को करने के बाद, उसके बाद उनको चिन्हित करने के बाद उनके सैंपल लिए गए हैं पचास लोगों के, और लगातार अब उम्मीद ये है कि आज उनके सैंपल आने हैं।
जी।
अब उनकी निगेटिव आती है या पॉजिटिव आती है, इस पे तो काम हो रहा है, लेकिन जहां-जहां से पॉजिटिव पेशेंट मिले हैं उन चार इलाकों को सील कर दिया गया है। और जिलाधिकारी का साफ तौर से कहना है कि इन इलाकों से जो भी बाहर जाएगा उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा उन इलाकों के जो भी बॉर्डर हैं, जो भी सीमाएं हैं, उनको सील कर दिया गया है, बैरिकेटिंग कर दी गई है और अंदर से बाहर जाने के पर रोक लगा दी गई है और जो बाहर से अंदर जा रहे हैं उन पे भी रोक लगा दी गई है। यही तस्वीरें लगातार पश्चिमी उत्तर प्रदेश से निकल के आ रही हैं कि खास तौर से जैसे हम NOIDA की बात करें या गाजियाबाद की बात।
बिल्कुल, देखिए बलराम, ये जरूरी भी है ऐसे समय में जब लगातार कोरोना का संक्रमण बढ़ता जा रहा है और अब प्रशासन भी सख्ती करेगा, ये जरूरी है सख्ती हो ताकि लोग अपने घरों में रहें। लौटेंगे बलराम आपके पास, शैलेश का रुख करते हैं, राजधानी से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शैलेश, अगर बात राजधानी की करें तो लगातार सीएम योगी आदित्यनाथ पैनी नजर बनाए हुए हैं हालातों पर, लगातार औचक निरीक्षण उनकी तरफ से किए जा रहे हैं और जो प्रशासनिक अमला है वो भी पूरी तरीके से मुस्तैद है। क्या हालात हैं राजधानी लखनऊ के और जो लोग मूव कर रहे हैं अपने घरों की तरफ, उनके लिए अब क्या कुछ और इंतजाम सरकार कर सकती है?
प्राची देखिए, पहले तो हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की। अगर आज की तारीख में देखें हालात तो पूरे उत्तर प्रदेश में अब तक कोरोना पॉजिटिव के बयासी मामले सामने आ चुके हैं। इनमें सबसे ज़्यादा मामले जो है वो NOIDA से हैं, बत्तीस मामले। वहीं दूसरी ओर Meerut जो है वहाँ पर भी तेज़ी से अब कोरोना पॉजिटिव जो पेशेंट्स हैं उनकी संख्या बढ़ रही है। पिछले कुछ दिनों की अगर बात करें, जब से कोरोना का चल रहा है मामला, तो सबसे ज़्यादा जो नए केस की अगर बात करें तो वो कल की तारीख में सामने आए हैं, Meerut में, NOIDA में, बरेली में और इस तरह से तमाम जगह। हालांकि बात अगर लखनऊ की करते हैं, राजधानी लखनऊ में ये राहत भरी खबर है कि पिछले कुछ दिनों से कोरोना का कोई भी नया पॉजिटिव केस अभी सामने नहीं आया है।
हम्म।
वहीं जो सरकारी अमला है, जो शासन के स्तर से लगातार जिस तरह से तैयारी की जा रही है, उसमें मुख्य चीज़ें ये है कि हर किसी को भोजन मिलता रहे, क्योंकि लेबर क्लास में बड़ी संख्या है। इसके अलावा जितने लोग भी किराए के मकानों में रह रहे हैं उनके लिए व्यवस्था कर दी गई है कि कम से कम एक महीने तक अगले उनसे किराया नहीं मांगा जाएगा, जिससे उनके सामने घर से निकलने की दिक्कत ना आए, क्योंकि बड़ी संख्या है लखनऊ में लोग बाहर से पढ़ने के लिए स्टूडेंट्स भी आते हैं, दिहाड़ी मजदूर भी आसपास के क्षेत्रों के आते हैं जो यहीं पर अब रुक गए। एक समस्या सरकार के सामने आ रही थी, जो सबने तस्वीरें भी देखी, जैसे दिल्ली के जो लोग थे वो जब बड़ी संख्या में सड़कों पर निकले लखनऊ आने के लिए या उत्तर प्रदेश के अन्य जिलों के लिए, तो किस तरह के हालात बने, किस तरह का मंजर बना, किसी से छुपा नहीं है। तो उस तरह के हालात ना बने, लोग जो हैं, जो बात लगातार कही जा रही है सोशल डिस्टेंसिंग की, वो बनी रहे, इसलिए व्यवस्था कर दी गई कि किसी को कम से कम इस वजह से अपनी जगह ना छोड़नी पड़े कि उसके पास किराया देने के लिए नहीं है या दबाव है इस तरह का, खाना नहीं है, इसकी भी समस्या नहीं होगी।
जी।
इसके बाद ये भी व्यवस्था कर दी गई कि अगर कोई इस तरह से पहले जो लोग आए हैं उनको चौदह दिन के लिए तो क्वारंटाइन रहना ही होगा, वो भी सरकारी कैंप में, यानी अपने घर तक नहीं पहुंच पाएंगे।
हम्म।
और अब साफ ये निर्देश दिए गए हैं कि किसी का कोई मूवमेंट इस तरह से नहीं कराया जाएगा जब तक कि कोई बहुत इमरजेंसी जैसे हालात ना हो। वजह साफ है कि जब भीड़ सड़कों पर निकलेगी तो जो सोशल डिस्टेंसिंग, जो एकमात्र तरीका है कोरोना से जीतने का, वो खत्म हो जाता है। ऐसे में तो इसको लेके ध्यान दिया जा रहा है। बात लखनऊ जिला प्रशासन की की जाए तो कल लखनऊ जिला प्रशासन की तरफ से इन चीज़ों को सुनिश्चित करने के लिए जो खाद्य एवं खाद्य विभाग की टीमें थी उन्होंने निरीक्षण किए। इसके बाद एक राजधानी लखनऊ के स्टोर को सील भी किया, जहां से पास बनवाए गए थे इस नाम पर कि उनके यहाँ के डिलीवरी बॉय लोगों के घरों तक सप्लाई देंगे, लेकिन बाद में उन पास को लेने के बाद स्टोर बंद रखा गया था। तो अलीगंज में इस तरह के एक स्टोर को सीज किया खाद्य विभाग ने। अब उसको अधिग्रहित करके और वहां पर जो खाद्य सामग्री है उसको किस तरह से लोगों तक पहुंचाया जाएगा, ये अभी देखने वाली बात होगी।
जी।
इसके अलावा अगर बात की जाए तो राजधानी में चार बड़े होटल, उनको अधिग्रहित कर लिया गया है। बड़े नामी होटल हैं ये चारों, और यहाँ पर ज़रूरत पड़ने पर आइसोलेशन का बनाया जा सकता है, या फिर ज़रूरत पड़ने पर जो डॉक्टर्स होंगे इनके आसपास के जो दो हॉस्पिटल हैं उनको वहाँ पर ले जाने की व्यवस्था होगी कि वो वहाँ पर जाकर रह सकेंगे, क्योंकि लगातार मरीजों का ट्रीटमेंट करते हैं उसके बाद उनको भी रेस्ट मिलता है। तो ये जो व्यवस्थाएं हैं, ये इस तरह की कुछ व्यवस्थाएं की गई हैं राजधानी लखनऊ में।
बिल्कुल शैलेश, सभी तैयारियाँ मुकम्मल हैं, चाहे लोगों को समझाने की हो, चाहे स्वास्थ्य विभाग की तैयारी हो उन लोगों के लिए जो कोरोना संक्रमित हो सकते हैं या फिर संदिग्ध हैं, उनको कहां पर शिफ्ट करना है, इसको लेकर भी पूरी तैयारी है। बने रहेगा हमारे पास। प्रयागराज से मोइन भी हमारे साथ हैं। मोइन, आपके पास आऊंगी, लेकिन प्रयागराज से बड़ी खबर भी मिल रही है। सबसे पहले दर्शकों को वो बता दें, अफवाहें फैलाने पर एफआईआर दर्ज हुई है। सपा प्रवक्ता ऋचा सिंह सहित चार पर एफआईआर दर्ज हुई है। ऋचा सिंह, नेहा, अखिलेश और अदनान पर केस दर्ज हुआ है। धारा 144 के उल्लंघन पर आईटी एक्ट में कार्रवाई की गई है। Facebook और दूसरी सोशल साइट पर गलत सूचना डाली गई थी और अब गलत सूचना पर कार्रवाई की गई है। और ये गलत सूचना डालने वाला और कोई नहीं बल्कि सपा प्रवक्ता ऋचा सिंह हैं। उनके सहित चार लोगों पर एफआईआर दर्ज की गई है। मोइन का हम रुख करेंगे, प्रयागराज से हमारे साथ बने हुए हैं। मोइन, प्रशासन पूरी तरीके से सख्त है, ना सिर्फ लोगों पर नजर रखी जा रही है कि वो Lockdown का पालन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, बल्कि सोशल मीडिया पर भी पैनी नजर है, क्योंकि इस वक्त अफवाहों का बाजार गर्म है। ऐसे में सपा प्रवक्ता की मुश्किलें बढ़ सकती हैं।
जी बिल्कुल, साफ तौर पर कहें अगर प्रयागराज की बात करें तो यह लगातार इस तरह की शिकायतें आ रही हैं कि सोशल मीडिया पर अफवाह फैलाई जा रही है।
हम्म।
और सबसे हैरानी की बात यह है कि अफवाह फैलाने वालों में वो जिम्मेदार लोग हैं जो अलग-अलग राजनीतिक पार्टियों के नुमाइंदे हैं, उनके पदाधिकारी हैं। तीन दिन पहले ही all India Muslim A I M I M के जो जिला अध्यक्ष थे उनके खिलाफ एफ I R दर्ज की गई, उन्हें गिरफ्तार किया गया। और अब समाजवादी पार्टी की जो निवर्तमान प्रवक्ता हैं, इलाहाबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी छात्र संघ की अध्यक्ष हैं ऋचा सिंह, परसों रात में ऋचा सिंह और उनके साथियों ने तमाम व्हाट्सएप ग्रुप पे, Facebook पर जो है एक मैसेज वायरल किया कि कल सुबह छह बजे से प्रयागराज से अलग-अलग जगहों के लिए बसें चलेंगी। इस पर जो है तमाम लोग बस स्टेशन पर इकट्ठा हो गए, हजारों की भीड़ इकट्ठा हो गई, जिसे लेकर प्रशासन के सामने खासा सिरदर्द पैदा हो गया। कई बसों का इंतजाम किया गया, जिसे जो ज़रूरी लोग थे उन्हें भेजा गया, बाकी लोगों को समझा बुझाकर वापस किया गया। तो साफ तौर पर प्रशासन ने एफआईआर दर्ज की है और आगे उनकी गिरफ्तारी भी की जा सकती है। तो एक संदेश यह देना है कि आप बिना सोचे समझे, बिना सच्चाई को परखे हुए, सिर्फ हमदर्दी पाने के लिए, वाहवाही लूटने के लिए इस तरह से मैसेज को वायरल ना करें, जिससे लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़े, लोग परेशान हों और प्रशासन को भी जो है वो मुश्किलों का सामना करना पड़े। क्योंकि लोग जब घर से बाहर निकल करके आएंगे तो वो सीधे तौर पर जाहिर सी बात है कि वो संक्रमण को और फैला सकते हैं। अगर उनमें एक भी संक्रमित हुआ तो वो कोरोना की चेन को लगातार आगे बढ़ा सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल मोइन, देखिए ABP Ganga भी लगातार अपील कर रहा है कि अफवाह ना फैलाएं और अफवाहों पर ध्यान बिल्कुल ना दें।
तो प्रशासन ने अपील भी कर रहा है, लोगों को समझा भी रहा है और साथ ही सख्त कार्रवाई भी कर रहा है।
जो सरकार आपको जानकारी दे रही है उसी पर आप विश्वास करें। मोइन, इस बीच खबर यह भी है प्रयागराज से कि जो सब्जी के दाम हैं उन पर अंकुश लगा दिया गया है, यानी जो लोग रह रहे हैं, जिनको सैलरी नहीं मिल रही है, जिनका काम बंद हो गया है, उनके लिए राहत की खबर है, उनको परेशानी ना हो और वो शहर में रह सकें, इसके लिए भी मुकम्मल इंतजाम प्रशासन कर रहा है।
जी बिल्कुल, जब पिछले हफ्ते 22 मार्च को जनता कर्फ्यू लगा था और उसी रात से Lockdown शुरू हो गया था, तब तमाम लोग हड़बड़ाहट में दिखे थे। लोगों ने बेवजह खरीदारी शुरू कर दी थी, लोग सामान स्टोर कर लेना चाहते थे, उन्हें इस बात का डर था, आशंका थी कि पता नहीं आगे उन्हें सामान मिल पाएगा या नहीं।
हम्म हम्म
जो जमाखोर हैं, जो मुनाफाखोर हैं, उन्होंने इसका फ़ायदा उठाया और मुँह मांगे दामों पर जो है वो सामान बेचने शुरू कर दिए थे। सब्जियों की कीमत में तो आग लग गई थी, चालीस रुपये किलो बिकने वाली सब्जी सवा सौ और डेढ़ सौ रुपए किलो तक बिकी थी। उसके बाद प्रशासन सक्रिय हुआ, उसने सभी सब्जियों के दाम, फलों के दाम और जो दूसरे ज़रूरी सामान हैं उनके रेट फिक्स कर दिए और तमाम दुकानदारों को और फेरी वालों को ये ताकीद किया कि वो अपने यहाँ एक रेट लिस्ट लगाएंगे और उसी रेट लिस्ट से लोगों को सामान दिया जाएगा। और उसकी निगरानी के लिए पुलिस टीमें गठित की गई हैं। पुलिस के लोग जाते हैं मार्केट में, बाकायदा उसकी मॉनिटरिंग करते हैं और ये देखते हैं कि कहीं लोगों को ज़्यादा दामों पर सामान तो नहीं मिल रहे हैं। लेकिन एक बात आपको बता दें कि जो बड़ी जगह है, बड़ी मार्केट है, वहां तो इस पर सख्ती से अमल हो रहा है, लेकिन जो गली मोहल्ले कॉलोनियों की दुकानें हैं उस पर अमल नहीं हो पा रहा। ना तो वहां रेट लिस्ट लगी है, ना पुलिस के लोग वहां जाकर के छानबीन करते हैं, ना प्रशासन के लोग वहां पहुंचते हैं और वहां लोगों को अब भी मनमाने तरीके से, मनमाने दाम पर ही सामान खरीदने को मजबूर होना पड़ रहा है।
जी
तो ज़रूरत है कि बड़े मार्केट के अलावा जो गली मोहल्ले की दुकानें हैं वहां पर भी प्रशासन के लोग जाएं, पुलिस के लोग जाएं, वहां भी रेट लिस्ट लगवाएं और ये सुनिश्चित कराएं कि जो एक दाम निर्धारित किया गया है उसी कीमत पर लोगों को सामान मिल पाए, क्योंकि लोग वाकई दिक्कत में हैं और उनको इस वक्त ज्यादा पैसे खर्च करना उनकी मुश्किलों को और बढ़ाना है।
बिल्कुल मोइन, ताकि ऐसे मुश्किल वक्त में लोगों को परेशानी ना हो, किसी प्रकार की भी मुश्किल का सामना उनको ना करना पड़े, जो रोजमर्रा की चीजें हैं वो उनको मिल सके किफायती दाम में। बहुत शुक्रिया आप तीनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी हमें देने।